दो सितंबर जो है आज हो चुका है। स्कूलों में 80 परसेंट सिलेबस जो है कवर करा दिया गया है। डेट शीट भी जो है भाई आ चुकी है, लेकिन मैं तो एक ऐसा स्टूडेंट हूँ जिसका अभी 40 परसेंट सिलेबस भी ख़त्म नहीं हुआ है। तो आखिर कैसे आप जो है half yearly exam के अंदर गुड मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकते हैं, आखिर कैसे आप half yearly exam में टीचर की नज़रों से जो है बच सकते हैं, क्योंकि अगर आपने half yearly exam के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी तो टीचर की नज़रों में आप आ जाओगे, और अगर टीचर की नज़रों में अगर आप आ गए तो भाई फिर जो प्रैक्टिकल होने वाला है, प्रैक्टिकल के मार्क्स जो हैं वो तो उसी के हाथ में है, तो फिर प्रैक्टिकल में आपको जो है किस तरीके से मार्क्स मिलेंगे वहाँ भी प्रॉब्लम एरिया जो है क्रिएट हो जाएगा। मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट ये सवाल पूछ रहे हैं कि सर आप हमें कुछ इस तरीके की strategy बताइए कि हम half yearly exam के अंदर economics में बहुत ही अच्छे मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकते हैं। आप हमें बताइए कि हमें economics को किस तरीके से पढ़ना चाहिए half yearly exam के लिए। तो आज हम जो है half yearly exam के लिए ही ये बात करने वाले हैं कि economics को किस तरीके से पढ़ा जाए कि आप उसके अंदर बहुत ही अच्छे मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं बुकों की, तो भाई आपको पता ही है कि इसके अंदर दो तरीके की बुकें हैं, एक है समष्टि और एक है भारतीय अर्थव्यवस्था। देखिए दो टाइप के बच्चे हैं हमारे पास, एक तो वो है भाई जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा, सिलवटे सन्नाटा है अभी तक, ठीक है, कुछ भी नहीं पढ़ा, उसको economics से कोई भी लेना देना जो है नहीं है, और कुछ ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ा है। तो अगर हम बात करते हैं कि अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, आप अभी बिल्कुल ज़ीरो परसेंट पर हो, ज़ीरो परसेंट, तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले, सबसे पहली बात तो भाई आपको ऐसा कुछ सोचना ही नहीं है कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट सिलेबस जो है वो कवर कर दूंगा half yearly के लिए। हंड्रेड परसेंट सिलेबस के पीछे तो आपको जो है भागना ही नहीं है। अगर आप हंड्रेड परसेंट सिलेबस के पीछे भागोगे तो भाई फिर तो जो है ना हंड्रेड हो पाएगा, ना एट्टी हो पाएगा, ना सिक्सटी हो पाएगा। आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस के पीछे जो है नहीं भागना है, आप केवल भागिए। मैं बिल्कुल एक ऐसे स्टूडेंट के लिए बता रहा हूँ जो बिल्कुल जीरो परसेंट पे है, आप केवल भागिए सिक्सटी परसेंट पे कि आपको केवल सिक्सटी परसेंट सिलेबस जो है वो कवर करना है, और इस सिक्सटी परसेंट में से exam में कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए मैं उसको अटेंड कर दूंगा या कर दूंगी। जैसे कि अगर हम बात करते हैं समष्टि अर्थशास्त्र की, तो आपको यहाँ पे किन चैप्टर पे फोकस करना है, तो अगर हम बात करते हैं समष्टि अर्थशास्त्र की, तो मैं यहाँ पे आपको दो ही चैप्टर रिकमेंड करूँगा जो कि अभी के लिए भी और आपके आने वाले टाइम के लिए भी, बोर्ड फाइनल के लिए भी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। पहला जो चैप्टर है वो है राष्ट्रीय आय, और दूसरा जो चैप्टर है वो है आय व रोजगार का निर्धारण। आप बोलोगे भाई यही दोनों नहीं आते, इन दोनों को छोड़ के तो मेरे को सारे चैप्टर आते हैं, क्योंकि मुझे पता है आप क्या होगे भाई मेरे को तो मुद्रा, बैंकिंग, सरकारी बजट, विदेशी विनिमय ये आते हैं, तूने यहाँ जो चैप्टर लिख दिए ये तो भाई इन इन दोनों को छोड़ के ही मुझे सारे के सारे आते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये दोनों जो इकलौते हैं, ये दोनों इकलौते आपके सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब ये कह सकते हो 22 मार्क्स के जो हैं ये score करते हैं ये दोनों इकलौते। आपको क्या करना है, देखिए दो तरीके के स्टूडेंट हैं, एक का है थ्योरेटिकल स्ट्रांग, एक का है न्यूमेरिकल स्ट्रांग और एक के है दोनों स्ट्रांग। तो जिसके दोनों स्ट्रांग है उसके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है, जिसका दोनों स्ट्रांग नहीं है, जिसको न्यूमेरिकल समझ में नहीं आते हैं, आपको क्या करना है, आपको जो है भाई सबसे पहले तो थ्योरी इसकी और इसकी, आपको इन दोनों चैप्टर्स की फुल्ली थ्योरेटिकल क्वेश्चन, आपको इससे जो जो इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो जो इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आपको सबसे पहले इन दोनों चैप्टर का फुल्ली थ्योरेटिकल आपको जो है कवर कर लेना है। अगर आपको नहीं पता है कि इस चैप्टर से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। हम जो है half yearly exam के लिए जितना भी आपका सिलेबस आ रहा है उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को जो है उसके ऊपर एक वीडियो बना देंगे, तो आप वो, वो टॉपिक जो है पढ़ के चले जाइएगा। लेकिन मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा ज़रूर, अगर कमेंट आएंगी तो ही हम जो है इसमें वीडियो बनाएंगे, अदरवाइज़ इस पर वीडियो नहीं बनने वाली है। इसके बाद अगर आपका न्यूमेरिकल स्ट्रांग है तो मेरे भाई आप जो है, आप जो है राष्ट्रीय आय के आय विधि, व्यय विधि, उत्पाद विधि, इसके भी न्यूमेरिकल को जो है बहुत ही अच्छे से कवर कर लीजिए, और आय और व्यय विधि के अंदर इसके भी जो न्यूमेरिकल हैं उसको बहुत ही अच्छे से कवर कर लीजिए। ये दोनों इकलौते ऐसे चैप्टर है, चाहे आपका half yearly हो, प्री बोर्ड हो, बोर्ड हो, इस इन दोनों चैप्टर से थ्योरेटिकल क्वेश्चन और न्यूमेरिकल क्वेश्चन भर भर कर आने हैं, और यही दोनों इकलौते ऐसे चैप्टर हैं जो आपका जो है economics के अंदर कल्याण कर सकते हैं। और जिसका दोनों स्ट्रांग है वो तो भाई थ्योरी और न्यूमेरिकल वो तो दोनों ही पढ़ेगा, उसको तो दोनों पे ही फोकस करना पड़ेगा। आप ट्यूशन पढ़ते हैं, ट्यूशन पढ़िए, जहाँ से भी आप पढ़ते हैं, मेरे से पढ़ते हैं, मेरे से तो पढ़ते हैं फिर तो कोई दिक्कत ही बात ही नहीं है। अगर आपको ये चैप्टर समझ में नहीं आ रहा, कोई भी विधियाँ समझ में नहीं आ रही हैं, तो भाई आपको अपने ट्यूशन में भी समझ में नहीं आ रहा है, आपने ट्यूशन ही नहीं लगाई है, स्कूल में भी समझ में नहीं आ रहा, तो भाई आप जो है आ, मेरे से live क्लास भी ले सकते हैं, मैं live भी पढ़ाता हूँ, या अगर आप live क्लास नहीं ले सकते तो आप हमसे जो है वीडियो भी बाय कर सकते हैं। ओनली टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको दोनों ही बुकों की दोनों ही बुकों की कंप्लीट सिलेबस की वीडियो मिलेगी, पूरा का पूरा, half yearly नहीं, पूरी कंप्लीट सिलेबस की आपको वीडियो मिलेगी, वहाँ से भी आप कर सकते हैं। ठीक है, आ, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है triple nine zero one five eight three one seven, आप यहाँ से भी बाय कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप, मैं live क्लास तो देता ही हूँ, हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ में जो फीस रहती है वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वो आपको पता होगा।
आपको सबसे पहले ये दोनों चैप्टर पिलर है समष्टि अर्थशास्त्र के, आपको सबसे पहले इन दोनों चैप्टर को कैसे भी करके कवर करना ही है। जिसका थ्योरेटिकल स्ट्रॉन्ग है वो थ्योरी करे, जिसका न्यूमेरिकल स्ट्रॉन्ग है वो न्यूमेरिकल करे, और जिसका दोनों स्ट्रॉन्ग है वो दोनों के दोनों करे। जितने भी इंपॉर्टेंट है सब कुछ इसके अंदर आपको जो है करना है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था और विकास की, तो भारतीय अर्थव्यवस्था और विकास की अगर हम बात करते हैं तो आपको जो इम्पोर्टेंट जो चैप्टर मैं आपको बता रहा हूँ, आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले जो है जो बहुत स्कोरिंग चैप्टर है मानव पूंजी आपको जो है पढ़ना है, आपको जो है ग्रामीण विकास पढ़ना है, ठीक है, जिनका जिनका जिसका जितना सिलेबस आ रहा है, ठीक है, और पर्यावरण वाला चैप्टर आपको पढ़ना है। ये ऐसे चैप्टर हैं जो बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग चैप्टर है, ठीक है। मानव पूंजी, ग्रामीण विकास, पर्यावरण, जिसका पर्यावरण तक आ रहा है वो वहाँ तक पढ़े, जिसका जहाँ तक आ रहा है half yearly तक वो वहाँ तक जो है पढ़े। ये बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है। बाकी एलपीजी वाला चैप्टर आप जो है पढ़ेंगे, ये सारे चैप्टर बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है। और जो मैं आपको डेटा की जो वीडियो आपको बना के दे रहा हूँ वो सारी की सारी वीडियो आपको देख कर जानी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा की जो मैंने वीडियो बना रखी है प्लेलिस्ट में, सारा डेटा आपको एक कॉपी भी नोट कर लेना। आप देखिएगा exam में जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं वो उसी से ही आएंगे, वन मार्क्स के क्वेश्चन, इस बात की मेरी श्योरिटी है। बाकी भारतीय अर्थव्यवस्था विकास को किस तरीके से आपको पढ़ना है इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो वीडियो देखिए कि कैसे भारतीय अर्थव्यवस्था को और विकास को पढ़ा जाता है, कैसे इसके अंदर इस थ्योरी को पूरा का पूरा कवर किया जाए और इसमें अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। ये जो सारे के सारे चैप्टर बता रहा हूँ ये स्कोरिंग चैप्टर हैं। शुरू के जो चैप्टर हैं स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय अर्थव्यवस्था या आपका जो है भारतीय अर्थव्यवस्था 1950 से लेकर 1990 तक, इतने स्कोरिंग चैप्टर जो है नहीं है, ठीक है। ये यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इन चैप्टरों पे ज़्यादा फोकस कीजिए अगर ये आपके half yearly में आ रहे हैं तो। कवर कैसे करना है वो मैं आपको जो है बता चुका हूँ। तो आप सबके पीछे मत भागिए कि भाई मेरा भारतीय अर्थव्यवस्था विकास में यहाँ से लेके यहाँ तक आ रहा है, पूरे पर स्वतंत्रता प्राप्ति से पर्यावरण तक मैं तो सारा पढ़ूंगा, और समष्टि अर्थशास्त्र की पूरी बुक आ रही है मैं तो सारी पूरी बुक पढ़ के चला जाऊंगा। भाई पूरी बुक आप, आप अभी जीरो पर हैं, आप अभी जीरो पर हैं, आपको अभी इज्जत बचानी है तो भैया आपको हंड्रेड परसेंट के पीछे नहीं भागना है, आपको केवल सिक्सटी परसेंट के पीछे भागना है कि सिक्सटी परसेंट जो है वो कैसे कवर होगा। और आप इसको इस तरीके से प्रिपेयर कीजिए कि इस चैप्टर में से कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए, ये तो मेरा गलत नहीं होने वाला है। और रही बात फोर्टी परसेंट सिलेबस की, फोर्टी परसेंट उसमें से भी टेन परसेंट ऐसा आता है जो आप अगल-बगल से कह सकते हो या स्कूल में, ट्यूशन में, कहीं पे भी आपने अगर पढ़ा होगा, कहीं ना कहीं अगर आपका ध्यान होगा बैठे हुए, तो वो आप बहुत ईजिली उसको अटेंड कर सकते हो। तो टोटल आप ओवरऑल सत्तर परसेंट सिलेबस आप अपना अटेंड कर सकते हो, बहुत ही अच्छे मार्क्स आप ला सकते हो। और सेम यही strategy आपको अकाउंट्स में, मैथ में, हर जगह आपको यही strategy अडॉप्ट करनी है। हंड्रेड परसेंट के पीछे नहीं भागना। अब हंड्रेड परसेंट के पीछे वो भागे भाई जो कीड़ा है, हम तो कीड़े नहीं हैं, हम तो अभी जीरो पर हैं। हम तो जीरो से हंड्रेड पे जाएंगे तो फिर तो दिक्कत है भाई। जब हमने पूरे आ, कितने महीने से क्लासेस चल रही है, पाँच चार पाँच महीने से नहीं पढ़ा, वो हम दस पंद्रह दिन में कहाँ से हंड्रेड परसेंट कर लेंगे? नहीं करना है। और ये ऐसे टेढ़े चैप्टर है, ये होने भी नहीं वाले हैं, ठीक है। अच्छे अच्छे एक एक दो दो साल हो जाते हैं, ये चैप्टर ही ना समझ आता। तो ये ऐसे चैप्टर है, इसको हंड्रेड परसेंट के पीछे भागोगे नहीं होगा। हंड्रेड परसेंट के पीछे आपको नहीं भागना है, बार बार कह रहा हूँ। इसकी इसकी अगर आपने ट्यूशन लगा रखी है, ट्यूशन बहुत अच्छी बात है, मेरे से पढ़ते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं। आपको कहीं भी कुछ अभी करा ही नहीं है तो भाई आप वीडियो को बाय कर सकते हैं। live लेना चाहते हैं live भी ले सकते हैं, उसकी फीस हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ है। जैसा आप करना, ये जूम पे live क्लास होती है, ठीक है, जैसा भी आप करना चाहते हो वैसा आप कर सकते हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.